किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, आज मैं आया हुआ हूँ रोहतक में। एक मेरे मित्र हैं योगेंद्र सिंह जी, और उन्होंने मुझे कई बार इनवाइट किया कि त्यागी जी आप हमारे फार्म पर आइए। और मैं एक आपको उनकी एक विशेष बात बताता हूँ। उनका अमरूद का बाग है बारह साल पुराना, जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, और इनकी मार्केटिंग किस प्रकार करते हैं थोड़ा उसके बारे में बताऊंगा। ये मेरे पास से नींबू के पौधे लेकर आए थे जुलाई में, और अब एक और बाग लगाने जा रहे हैं यहाँ पर, और इसीलिए आज मैं आया हूँ इनके पास में। और अब मैं आज यहीं पर रुकूँगा और मैं आपकी इनसे बात कराता हूँ कि किस प्रकार ये अपने अमरूदों को सौ रुपये किलो बेचते हैं यहाँ पर। आइए मिलते हैं योगेंद्र सिंह जी। योगेंद्र सिंह जी, आपका स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। पहले आप जो हमारे किसान भाई आपको देख रहे हैं उन्हें अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम योगेंद्र कुताना जगह से हूँ। मेरा अपना छोटा सा एक फार्म है, दो एकड़ पाँच एकड़ में मेरा एक अमरूद का बाग है, कुछ नींबू भी लगाया है और ये करीबन करीबन बारह से चौदह साल पुराना बाग है। और बस ये संभाल थोड़ी सी ठीक ठाक कर पाते हैं और ये शहर के नज़दीक नज़दीक होने के कारण ये थोड़े से भाव हमें थोड़े ठीक मिल जाते हैं।
अच्छा, कितना भाव मिलता है योगेंद्र सिंह जी? जो मुझे बताया था वही है, आप बताएंगे तो।
करीबन करीबन सौ रुपये और जो छटाई होती है उसका अस्सी सत्तर रुपये हम बेचते हैं।
देखिए कितना अच्छा, इस साल भी आपको यही भाव मिला अमरूद?
इस साल भी यही भाव मिलता है हमें, मिला है सर।
अच्छा, आपकी कौन सी वैरायटी है अमरूद की?
इसमें सफ़ेदा है और एल हिसार सफ़ेदा एल फोर्टी नाइन है और ये जी विलास है।
हिसार सफ़ेदा। अच्छा, ये कितनी दूरी पर लगाया हुआ है बाग आपने?
ये अठारह बाई सत्रह पे लगा हुआ है।
अच्छा अच्छा, कितने वर्ष पुराने पौधे हैं?
दो हज़ार सात में ये बाग लगाया था और अभी तक ये ठीक बहुत बढ़िया फ्रूटिंग दे रहा है।
आप सर्दी की फसल लेना पसंद करते हैं या बरसात की?
बरसात की हम फसल लेना बिल्कुल पसंद नहीं करते क्योंकि उस टाइम पे कीड़े ज़्यादा होते हैं और हम ज़्यादा स्प्रे करने के पक्ष में कभी नहीं रहते, इसलिए हम सर्दी की फसल लेना पसंद करते हैं।
पसंद नहीं करते। अच्छा, इससे अब कोई दूसरा भी बाग लगाएंगे और अमरूद लगाएंगे आप?
तीन एकड़ और लगाने की सलाह है आपके त्यागी जी के मार्गदर्शन में, और उसको बढ़ाएंगे गेहूं कटने के बाद बरसात में।
अच्छा, एक बात बताइए, आपके अमरूद यहीं से बिक जाते हैं या कोई किसी को बेचते हैं या?
गेट पे गेट पे ही सारा बिक जाता है। जो छटा हुआ होता है, जो बाकी का जो बी ग्रेड या सी ग्रेड होता है उसको हम कहीं और जाके बेचते हैं।
अच्छा, अच्छा अमरूद यहीं पर बिक जाता है।
अच्छा, सारा का सारा यहीं से, बल्कि कम भी रह जाता है कई बार।
किसान साथियों, मुझे आजकल बहुत फ़ोन आ रहे हैं, लोग व्हाट्सएप पर भी पूछते हैं, तो मैं कुछ ऐसी बातें बताऊंगा कि आपकी जिनके अमरूद के पेड़, जो बाग है जिनका, वो पाँच साल से बड़ा है और ये भी मानकर चलिए दो साल से भी बड़ा है। तो कुछ लोगों ने मुझे कहा कि जी हमने फरवरी में कटाई कर दी है, कुछ ने कहा जी हमने पानी दे दिया है, कुछ ने कहा हमने उनमें निराई गुड़ाई कर दी है, अब क्या करें। तो इसके बारे में मैं थोड़ी चर्चा करूंगा और उससे पहले ये बताऊंगा कि ये देखिए, एक इनके बाग में ये लहसुन का ये पड़ा हुआ है, छिलका है और इसमें से एक लहसुन की खुशबू भी आ रही है और इससे कीड़े कुछ कम आते हैं। आपको याद होगा कि नावेद भाई कभी-कभी ऑर्गेनिक में लहसुन का पेस्ट बनाकर भी बताते हैं कि इससे कीड़े नहीं आते जहाँ पर ऑर्गेनिक खेती होती है। किसान साथियों, सर्दी के अमरूद लेने के लिए मैं आपको तीन बातें बताऊंगा, अगर आप उन पर ध्यान रखेंगे तो कोई भी समस्या नहीं आएगी। जैसा मैंने पहले सभी वीडियो में बताया है कि आपको अगर सर्दी की फसल लेनी है तो आपको फरवरी में पानी बंद कर देना चाहिए, यानी फरवरी से पानी नहीं देना है आपको पौधों में। और उस समय पानी बंद करने के बाद आपको इसमें गुड़ाई कर देनी चाहिए। जैसे इनके खेत में है, इन्होंने क्या किया कि इसमें पानी दे दिया था और पानी देने के बाद आप देखेंगे कि कुछ कल्ले फूट आए हैं। ये देखिए, ये कुछ कल्ले चल पड़े हैं। अब इनमें क्या समस्या होगी, जिन लोगों ने पानी दे दिया, ये देखिए कुछ किसान भाइयों ने इनमें, जैसा मेरे को बताते हैं फ़ोन पर, ये देखिए इसमें अभी मैंने कहीं उसमें देखा है कि कलियां अभी आ गई हैं और इनके फल भी बनेंगे। कुछ किसान भाइयों ने मुझे बताया कि जी हमने कटिंग कर दी है और गुड़ाई भी कर दी है, वो और गलत काम हुआ है। हम गुड़ाई क्यों करते हैं यह बात आप ध्यान से समझ लीजिए। गुड़ाई इसलिए गहरी गुड़ाई करते हैं कि जिससे जो पौधे की भोजन वाली जड़ें होती हैं, जिन्हें मैं द्वितीयक जड़ें बताता हूँ, वो कट जाती हैं और पौधा सुसुप्ता अवस्था में चला जाता है। इसमें समस्या एक आती है, अगर ऐसे समय कोई बारिश हो जाए, अगर ऐसे में बारिश हो गई तो फिर कल्लों का सृजन होता है, पौधा जाग जाता है। अगर बारिश हो गई तो मैंने बताया था कि उसमें यूरिया का 15% यूरिया का स्प्रे कर, जब आपकी कली निकलने लगे उसी टाइम स्प्रे कर उनको रोकना चाहिए। और फिर उसके बाद ये स्प्रे एक भी हो सकता है और दो भी हो सकते हैं। अगर आपको दो स्प्रे करने पड़े तो उनमें कम से कम 15 दिन का अंतराल रखिए। हमने इनमें कलियों को नहीं रोका, फलों को नहीं रोका, तो हमारी सर्दियों की फसल का नुकसान होगा।
तो किसान साथियों, जो कलियाँ हम रोकेंगे उस पर हम यूरिया का स्प्रे करेंगे। और अभी मैंने योगेंद्र सिंह जी को ये कहा है कि आप जितनी भी सूखी हुई टहनी है, आप ये देखें, ये सूखी हुई टहनी है जो मुझे कई बागों में दिखाई दी, आप इनको हर साल काटिए, कोई भी सूखी हुई टहनी नहीं हो सके। इनके बाग की कभी भी कटिंग नहीं हुई आज तक, ये बारह साल का बाग है। तो इनको बताया कि सूखी टहनियाँ काट दीजिए, इसमें निराई गुड़ाई कराइए और इसको छोड़ दीजिए, और <clears throat> जब इसमें कलियाँ शुरू हो जाएंगी तो इसमें हम यूरिया का स्प्रे करेंगे और उसके बाद हम जो है इसमें फिर 25 अप्रैल के बाद इसमें कटिंग कर फिर इसमें पानी देंगे, तो हमारी सर्दियों की फसल शुरू हो जाएगी। तो किसान साथियों, जो लोग जिनके बाग बड़े हैं और वो सर्दियों की फसल लेना चाहते हैं, तो फिर मैं दोहरा देता हूँ, फरवरी में पानी बंद करना था, कटिंग नहीं करनी है। उसके बाद में आपको अब 25 अप्रैल के बाद और पूरी मई तक जब भी आपका जी चाहे, थोड़ा बहुत जो थोड़ा बहुत इसमें डिफरेंस हो सकता है एरिया के हिसाब से, पर 25 अप्रैल के बाद आप कटिंग शुरू कर सकते हैं। और कटिंग करने के बाद में कटिंग आपको बहुत हल्की करनी है, जितनी सूखी शाखाएं हैं सबको हटा देना है, काटना है। और जो ये अंतिम शाखा थी जिस पर फल आए थे उसको ट्रिम कर दीजिए, उसको हटा दीजिए, तो नए कल्लों का सर्जन होगा जैसे ही आप पानी देंगे। और फिर आपके पानी देने के 25 दिन बाद आप देखेंगे कि कल्ले निकल आएंगे और उसके 25 दिन बाद आपके फूल आ जाएंगे। ये थी हमारी आज की प्रेजेंटेशन योगेंद्र सिंह जी के बाग से सर्दियों की फसल के बारे में। एक चीज़ मैं और बताना चाहता हूँ, अगर आपका कोई सवाल हो तो व्हाट्सएप पर उसकी पूरी जानकारी दें, जैसे पेड़ कितने वर्ष के हैं, कब फसल लेना चाहते हैं और उनमें अब तक क्या-क्या कार्य कर देते हैं, कोई बीमारी है तो ये बताएं कि उनमें पिछला खाद, पानी या स्प्रे क्या किया था। अगर ये सब चीज़ें नहीं होती तो मैं उत्तर देने में असमर्थ होता हूँ। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।